Friends, welcome to Cut It Short. आज हम कर रहे हैं जी GDB number one of research methods which is STA630। इसकी जीडीबी आ गई है, पाँच नंबर की है और टॉपिक है बेसिक एंड Applied Research और ड्यू डेट है इसकी नाइन्थ ऑफ दिसंबर। ठीक है, उससे पहले आपको इसे कंप्लीट करना है। अच्छा, अब हम सारा सिनेरियो देख लेते हैं और उसके बाद हम पॉइंट ऑफ डिस्कशन देख लेते हैं। Scenario is not as such important, इस बारे में हम बाद में बात करेंगे। सॉरी, uh, जो आपका प्रमिस है इसको हम रहने देते हैं। डिस्कशन में क्या हमें बताना है हम ये देखते हैं। Being a research student which school of thought will you prioritize, basic और applied, generate two arguments to support your stance. उन्होंने कहा कि आप रिसर्च, हम Research Method पढ़ रहे हैं तो हम रिसर्च के स्टूडेंट्स हैं और हम इसलिए पढ़ रहे हैं कि आगे हम रिसर्च वर्क कर सकें प्रॉपरली। और अब हम पर डिपेंड करता है कि what to do, हम बेसिक यूज़ करना चाहते हैं Research Method या Applied Research Method use करता, करना चाहते हैं। जो प्रीमिसेस बताए हैं इन्होंने, इसमें इन्होंने जस्ट आपको डिफरेंस बताए हैं बेसिक और Applied Research के। अच्छा, अगर हम बात करें तो हमने जो लेसन में भी पढ़ा था, वैसे भी हमने पढ़ा था, वो ये है कि डिपेंड करता है आपके रिसर्च के मकसद पे कि विच ऑप्शन यू ऑप्ट। आप बेसिक में जाते हैं जब आपको जस्ट नॉलेज में अपने इजाफ़ा करना है, आप uh, कुछ एक्सप्लोर करना चाहते हैं just randomly for your own satisfaction, तो आप इस चीज़ में जाते हैं। लेकिन अप्लाइड में आप कब जाते हैं, जब आपको किसी की तरफ से ऑर्डर्स होते हैं, जब आपको कोई कहता है कि आप इस चीज़ का सॉल्यूशन हमें फाइंड आउट करके दें within that constraint of time, और उसके अलावा जो है वो आपसे मतलब डिमांड होती है उस चीज़ की। फिर जो बेसिक होती है वो हम लोग प्रॉपर लंबी इन डेप्थ रिसर्चेज़ होती हैं जिनको हम करके फिर उनको जर्नल्स में पब्लिश करते हैं, जबकि रजिस्टर कराते हैं बेसिकली। और जो Applied Research होती है वो हमारी फॉर वन टाइम फ्रेम कहीं पर बेसिकली अप्लाई होनी होती है और बस उसके बाद उसकी एज सच कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहती, ना हम उसको रजिस्टर कराते हैं, ना हम बहुत इन डेप्थ उसकी नॉलेज में जाते हैं। ठीक है, ये बातें हो गई। अब यहाँ पर इन्होंने हमें सिनेरियो मेंशन नहीं किया कि आया हमें कि लेट्स सपोज़ कि ये यहाँ पे ये कहते हैं ना कि आपको फ़लाँ कंपनी ने इस चीज़ के लिए रिसर्च करने को कहा है, तो which method you are going to use और आप उसको सपोर्ट करें या समथिंग लाइक that. इन्होंने यहाँ पर ये बात नहीं मेंशन की, इन्होंने इस चीज़ को थोड़ा सा ना आप कह सकते हैं छुपा के बताया है। बीइंग अ रिसर्च स्टूडेंट, ठीक है, मोस्टली हम जब स्टूडेंट्स होते हैं तो हमारा मकसद होता है अपने काम को not to make the work registered. ठीक है, हम रिसर्चर नहीं हैं एज अ, ठीक है, हम एज अ रिसर्चर काम नहीं कर रहे, हम uh, कोई एज अ साइंटिस्ट काम नहीं कर रहे, हम काम कर रहे हैं एज अ रिसर्च स्टूडेंट, जहाँ पर हमें मोस्टली कोई रिसर्च का टॉपिक दिया जाता है बाय आवर टीचर्स, लेक्चरर्स, ठीक है। और हम करते हैं ताकि हम अपनी डिग्री अटेन कर सकें। उस टाइम फ्रेम में हमें करना होता है, मतलब लेट सपोज़ कि अगर साल के अंदर हमें अपना एक रिसर्च वर्क कर कर सबमिट कराना है, आगे एम एस से पी एच डी लेवल्स तक तो आपको जर्नल्स पब्लिश कराने पड़ते हैं, पर अभी बेसिकली आपको ये करना होता है कि आपने जो भी रिसर्च करनी है उसको आपने अपने टीचर को दिखाना होता है और वो उस चीज़ को चेक कर लेते हैं एंड that's it, ठीक है। इसको आपको मज़ीद आगे के लेवल तक नहीं लेके जाना होता। तो अब यहाँ पर क्योंकि वो आपसे पूछ रहे हैं कि बीइंग अ रिसर्च स्टूडेंट, तो क्योंकि आप स्टूडेंट हैं और एज अ स्टूडेंट आपको जब कोई टॉपिक ऑफ रिसर्च दिया जाएगा बाय your teacher कि आप इस टॉपिक पर रिसर्च कर कर लाएँ या अपना रिसर्च वर्क शो करें, तो वो आपके अप्लाइड के ज़ुमरे में आ जाएगा। दूसरा ये कि ज़ाहिर है आपको डिग्री की एक टाइम लिमिट होती है, सेमेस्टर की एक टाइम लिमिट होती है, उसके अंदर अंदर आपको वो रिसर्च करनी है और उसको दिखाना है कंप्लीट करके, ताकि आप अपनी डिग्री ले सकें, ताकि आप वो सेमेस्टर पास कर सकें। तो अब ये सारी जो सिचुएशन है ये हमें क्या बता रही है कि हम अप्लाई करेंगे जी Applied Research यहाँ पर, क्योंकि जितनी मैंने यहाँ पर करेक्टरिस्टिक्स बताई हैं वो Applied Research की हैं, तो हम इसको आर्ग्यूमेंट्स को सपोर्ट कर सकते हैं। इसी में से जो ऊपर आपको पैराग्राफ दिया है इसी में से हमें बहुत सारे पॉइंट्स मिल जाते हैं कि यहाँ पर इन्होंने कहा कि जी applied applied and basic research are known for their diverse orientation in research methodologies. On one side, the proponents of basic research follow high standards and emphasize rigor. It is usually extensively published and readily available to reader, whereas the support of applied research claim that it is more useful as its results are available to decision maker or practitioner who are direct users of result into practice. Nevertheless, basic research debate that for the reason of getting quick and usable results in applied research, research made trade of rigor, uh, sorry, trade off rigor for practical results. यहाँ पर हमें एक पॉइंट, एक दो पॉइंट से हमें आइडिया हो गया है कि हम, हमें क्योंकि नीड ऑफ the our की जहाँ पर बात होती है, जहाँ पर हमें वक्त के अंदर कुछ सबमिट करने की बात होती है, वहाँ पर हमें Applied Research को यूज़ करना होता है, क्योंकि ये हमारे पास जल्दी टाइम में हो जाती है और ज़्यादा प्रैक्टिकल होती है, क्योंकि बाकी जो हमारे पास रिसर्चेज़ होती हैं वो हमें कभी जाकर काम आती हैं, पर ये हमें उस वक्त ज़रूरत होती है। इसके अलावा आप जब अपने लेक्चर को ओपन करेंगे बेसिक और Applied Research वाले में, तो उसमें भी आपको एक दो पॉइंट्स मिल जाएंगे Applied Research की फेवर में। नहीं तो आप सर्च कर सकते हो गूगल पर और वहाँ के पॉइंट्स को आप अपने वर्ड्स में कर सकते हो, पर आपको लिखना थोड़ा अप्लाइड के फेवर में होगा, क्योंकि if, if you they are saying कि you are a student, तो student mostly goes for Applied research, they don't go for basic researches. तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। आंसर आपको खुद ही बनाना है टू अवॉइड प्लेजरिज्म। तो आई होप कि I made it all clear. Still any questions दे तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और अगर किसी और चीज़ का आपको सॉल्यूशन चाहिए तो kindly mention its question please. मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।